हेलो दोस्तों तो आज हम इस वीडियो में बनाने वाले हैं एलईडी बल्ब को चार से पाँच साल गारंटी के साथ कैसे जला सकते हैं दोस्तों। आप एक एलईडी बल्ब परचेस करते हैं और उसको जलाते हैं चार से पाँच साल तो आपको फ़ायदा ही फ़ायदा होने वाला है दोस्तों। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, ये मार्केट से आपको चेंज करने का झंझट को आपको ख़त्म करना है दोस्तों तो आपको देखते रहना है वीडियो को लास्ट तक। इस एलईडी बल्ब जो गारंटी वाला मिलता है आपको एलईडी बल्ब या लोकल भी हो सकता है दोस्तों, पर गारंटी वाले में सबसे ज़्यादा असर करता है, जो ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इस एलईडी बल्ब को मैं ऐसा क्या कंपोनेंट इसमें ऐड करूँगा जो ये चार से पाँच साल गारंटी के साथ जलने लगेगा दोस्तों। इस वीडियो में आपको सारा चीज़ मैं दिखाने लगूँगा, आपको आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा, स्किप करके बिल्कुल भी ना देखें दोस्तों। तो छोटा सा पार्ट्स को भी अगर देखने में अगर कुछ मिस्टेक कर जाते हैं तो कनेक्शन आपका गलत हो जाएगा और आप कुछ गलत कर बैठेंगे तो आपको नुकसान हो सकता है। इसलिए वीडियो ध्यान से देखिएगा, जो दिखा रहा हूँ आप जिस तरह से दिखा रहा हूँ उसी तरह से आप फॉलो करते जाइएगा। आप एक ही एलईडी बल्ब को परचेस करके या पाँच साल गारंटी के साथ जलाएँगे दोस्तों, ये मैं गारंटी के साथ आपको बोल रहा हूँ। जिस तरह से अगर आप मैं करता हूँ उसी तरह से अगर आप कर लेते हैं तो। तो देखिए मैं इस एलईडी बल्ब को रखता हूँ और ये हमारा एक अच्छा एलईडी बल्ब है। आप अच्छा एलईडी बल्ब के ऊपर में ही ट्राई करेंगे तभी जाके ये काम करेगा दोस्तों। तो ये उसके साथ में क्या करना है, आपको एक फ़ैन कैपेसिटर लेना है ऐसा। और फ़ैन कैपेसिटर मैं कितने का ले रहा हूँ ये आप मैं नंबर आपको दिखा रहा हूँ, इस नंबर को आप नोट कर लीजिएगा और देख लीजिएगा, मार्केट से यही एक परचेस करके लाना है आपको। तो यहाँ पे 250 यूएफ का यहाँ पे कैपेसिटर है, तो इस कैपेसिटर को आपको परचेस करके लाना है, अच्छा वाला कैपेसिटर को लाना है। तो इस कैपेसिटर को मैं सबसे पहले आपको मैं चेक करा के दिखा देता हूँ। ये अच्छा वाला होना चाहिए, ना कि आपका डैमेज होना चाहिए। तो देखिए मैंने इस बोर्ड को मैं यूज करूँगा आपको चेक कराने के लिए। तो देखिए ये हमारा बोर्ड है और इस बोर्ड में क्या करेंगे, इस फैन कैपेसिटर को दोनों तरफ से इसको यहाँ पे इस तरह से करके ऐसा ही आपको फैन कैपेसिटर को, तो देखिए यहाँ पे स्पार्किंग हो रहा है अच्छी तरीक़ा से। जब इसमें स्पार्क होता है तो ब्लू कलर का स्पार्किंग आना चाहिए इसमें। यही एक सबसे अच्छा तरीका है चेक करने का कैपेसिटर को। तो देखिए इसको आपको चेक कर लेना है कैपेसिटर को, इसी तरह से आप आसानी से इसको चेक कर सकते हैं बिना किसी मल्टीमीटर के भी। और देखिए जब करेंगे तो इसको दोनों को आपको हाथ में टच नहीं करना है, जब इसको शॉर्ट करने के बाद में ही आपको हाथ लगाना है, इस चीज़ को ध्यान रखना है दोस्तों। तो चलिए मैं आगे इसका प्रोसेस दिखाता हूँ। अगर देखिए किसी भी एलईडी बल्ब को आप होल्डर में ज़रूर लगाते होंगे दोस्तों, बिना होल्डर के आप इसको जला नहीं सकते हैं, क्योंकि इसमें होल्डर का बिना लगा के इसको जला नहीं सकते हैं। इसी तरह से इसमें डिजाइन है। तो देखिए जब भी किसी भी होल्डर में लगाते हैं तो देखिए ये मेरा होल्डर है, सीरीज बोर्ड का होल्डर मैं जब वीडियो में दिखाता हूँ तो इसी तरह से होल्डर आपको मिल जाएगा। किसी भी होल्डर में आप लगाते हैं तो ध्यान से देखिएगा मैं इसमें क्या करने वाला हूँ और किस जगह पे कैसा करने वाला हूँ। तो देखिए होल्डर में देखिए इसमें दो टर्मिनल होते हैं, तो एक टर्मिनल को आपको खोल लेना है। मैं जो दिखा रहा हूँ वो आप कर लीजिएगा तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। मैं एक टर्मिनल को यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। एक टर्मिनल मैंने यहाँ से ओपन कर लिया। उसके बाद में देखिए सबसे पहले कंडीशन, तो इसमें क्या है, यहाँ पे दो जॉइंट है, तो इस दोनों जॉइंट को क्या करना है, एक स्लीव लेना है। स्लीव ले रहा है इस तरह का स्लीव, तो छोटा सा एक स्लीव का टुकड़ा ले लेना है, जैसा कि इसको मैं कटिंग कर ले रहा हूँ यहाँ से। ये स्लिप क्यों लेना है ये चीज़ भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो इस स्लिप को आपको क्या करना है, यहाँ से अंदर डाल लेना है ताकि ये एक दूसरे से लड़े झगड़े नहीं, शॉर्ट सर्किट ना हो, इसी कारण से इसको मैं लगा ले रहा हूँ। और इसको क्या करना है, एक कनेक्शन को देख लीजिए, यहाँ से यहाँ करना है कनेक्शन इस वाला, जो यहाँ पे हमारा एसी कनेक्शन जो आता है फेस और न्यूट्रल, तो न्यूट्रल वाले को देखिए या फेस को देखिए, किसी भी एक में इसको आपको कनेक्शन कर लेना है इस तरह से। ये मैंने इसको कनेक्शन कर रहा हूँ ऐसा, ऐसे कनेक्शन बनाने के बाद में इसको क्या करना है, एक दूसरे से शॉर्ट ना हो, तो इसी कारण से इसको मैं ये स्लीव लगा रहा हूँ। और स्लीव लगाने के बाद में इसको आपको अंदर डाल लेना है। तो ऐसा आपको स्लीव को अंदर पूरी तरीके से कवर कर लेना है ताकि आपका हीट भी होगा ना तो ये स्लीव आपको जलेगा नहीं, ये आपको शॉर्ट सर्किट होने नहीं देगा, इसलिए स्लीव का यूज कर सकते हैं। आपके पास में नहीं है तो आप इलेक्ट्रिक टेप को कर सकते हैं, पर इलेक्ट्रिक टेप जो होता है गर्म होने के बाद में वो जल जाता है, इसी कारण से आपको ये स्लिप आपको बेहतर रहेगा दोस्तों। ये स्लिप भी आपको बहुत ही कम प्राइस में मिल जाता है, एक टेप के मार्केट्स के प्राइस के हिसाब से देख सकते हैं, आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा दोस्तों। तो ये मैंने इसको इसलिए लगाया है, ये पूरी तरीक़ा से सेव करके रखेगा इसको। तो देखिए हीटसिंक जो कवर होता है उसको भी आप डाल सकते हैं, पर ये भी आपको बहुत ही सेफ्टी है। तो देखिए अब दूसरा जो यहाँ पे है इसको किस तरह से कनेक्शन करना है, तो एक कनेक्शन जो यहाँ पे बच रहा है तो इसको आपको कहाँ पे लेके जाना है, इसको लेके जाना है आपको होल्डर का दूसरा पॉइंट पे, जहाँ पे हम एसी कनेक्शन से जब निकाले थे वायर को, तो उसी जगह पे इसको लेके जाना है। तो इसी तरह से आपको कर लेना है। जैसा भी आपका होल्डर है तो होल्डर के आगे साइड में आपको कर लेना है वायरिंग, जिसे यहाँ पे देख सकते हैं इसका वायर है आगे का पॉइंट, तो इसमें एक वायर को कट करके इस तरह से कनेक्शन कर सकते हैं। आपका किसी भी तरह का होल्डर हो सकता है दोस्तों, या फिर बोर्ड में वायरिंग है तो बोर्ड में भी इसको लगा सकते हैं दोस्तों। इससे आपको क्या फ़ायदा होगा ये चीज़ आपको मैं दिखाऊँगा आगे, इसको चेक करा के मैं।
तो इसमें देखिए इतना सा करने के बाद में कितना सुरक्षित हो जाता है आपका एलईडी बल्ब, जो एक साल चलने वाला होता है दोस्तों, गारंटी में आप इस बल्ब को लेके आते हैं। तो ये बल्ब आपका देखिए अगर साल पहुँचते ही आपको पहले भी ख़राब हो जाता है दोस्तों और आपको झंझट हो जाता है, आपका घर अंधेरा हो जाता है। तो इस झंझट से आपको परेशानी से दूर होना चाहते हैं दोस्तों तो ये कैपेसिटर आपको बीस रुपये से आपको परचेस कर लेना है या फिर पंद्रह रुपये में भी मिल जाएगा दोस्तों ये कैपेसिटर। अपने एरिया में कितने रुपये में मिल जाता है दोस्तों हमें कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। तो ये इसको ख़रीद लेना है एक ही साथ में आपको, और एक ही बल्ब आपका चार से पाँच साल चलने लग जाएगा दोस्तों। तो आपको क्या ही है दोस्तों, आपको फ़ायदा ही फ़ायदा है दोस्तों। ये ट्रिक देखिए किसी को मत बताना दोस्तों, अगर आप यूज करके देख लीजिएगा तो इतना फ़ायदा होने लगेगा दोस्तों, आप समझ में नहीं आएगा कि ये ट्रिक पहले क्यों नहीं पता चला हमें। देखिए बहुत बताएंगे दोस्तों इस तरह से, लेकिन जो मेन जो चीज़ होता है वो चीज़ को समझ लीजिएगा और कनेक्शन अच्छी तरीक़ा से कर लेना चाहिए। तो इसको जब यहाँ पे लगाएंगे, यहाँ पे लगाएंगे तो क्या होगा, जब भी हमारा इस वायर से जब हमारा वोल्टेज आएगा आउटपुट, देखिए एसी वोल्टेज जो होता है क्या कभी से डाउन होता है, कभी ज़्यादा होता है, कभी कम होता है, ये चलते रहता है दोस्तों। तो इससे क्या होता है, आपका वोल्टेज जो आएगा तो उस वोल्टेज से यहाँ पे देखिए इसका फिल्टर होके आने लगेगा, एक बराबर से आपको मिलने लगेगा दोस्तों, ना कि बहुत झटका से कम होगा ना बहुत झटका से ज़्यादा मिलेगा वोल्टेज। तो इस चीज़ को क्या करेगा, ये कंट्रोल करके रखेगा आपका वोल्टेज को। इसमें आपका बहुत ही ज़्यादा नॉर्मल आपको कर देगा एसी वोल्टेज को, जिससे क्या होगा आपका एलईडी बल्ब कभी फ्यूज होगा ही नहीं दोस्तों, इसमें झटका लगेगा ही नहीं दोस्तों। क्योंकि जब ड्राइवर सर्किट में देखिए यहाँ पे क्या लगाया रहता है, इसमें जो फ्यूजेबल रेजिस्टेंस लगाया होता है, इसमें क्या कारण हो सकता है, कभी ये ख़राब हो जाएगा दोस्तों तो इसी के लिए लगाया होता है। पर देखिए यहाँ से ख़राब हो जाता है तो क्या होगा, आपका एलईडी बल्ब को ओपन करना पड़ता है, एलईडी बल्ब ख़राब हो जाता है दोस्तों। अगर देखिए ये ख़राब हो जाता है तो आपको बाहर से इसको ठीक कर लेते हैं, लेकिन ये ख़राब होगा ही नहीं दोस्तों। आप चेक करके ज़रूर देख लेना दोस्तों, ये मैं हंड्रेड परसेंट ये बोल रहा हूँ कि ये आपका एलईडी बल्ब कभी खुलेगा ही नहीं दोस्तों, ये हंड्रेड परसेंट जलते रहेगा दोस्तों, क्योंकि यहीं से ख़राब हो जाएगा दोस्तों, आगे यहाँ से आपको खुलेगा नहीं। तो ये चीज़ आपको चेक कर लेना है, हंड्रेड परसेंट ये बात है दोस्तों। ये बार बार मैं इसलिए कह रहा हूँ, आप किसी न किसी तरह से आप समझ सकेंगे दोस्तों, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। तो इसको मैं चेक करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए इस बोर्ड में मैं लगा लेता हूँ, तो इस बोर्ड में लगाता हूँ तो देखिए यहाँ पे किसी भी तरह का यहाँ पे वोल्टेज में आपको कमी नहीं आएगा दोस्तों, देख सकते हैं। अगर आप ढाई एम एफ डी का भी कैपेसिटर लगाते हैं तो वोल्टेज में आपको कोई डिफरेंस नहीं मिलेगा देखने को, जितना रोशनी मिलता है सेम उतना ही रोशनी मिलेगा दोस्तों। अगर हो सकता है चार पाँच परसेंट अगर रोशनी में कम मिलेगा दोस्तों तो कोई टेंशन नहीं होगा, उससे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आपका चार से पाँच साल अगर जलने लग जाए दोस्तों एक ही एलईडी बल्ब, अगर सौ रुपये का बल्ब अगर चल रहा है आपको पाँच साल तो आपको कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। आपका बिजली बिल भी एक्चुअल में आपको हंड्रेड परसेंट सेफ तरीका से आपको बिल भी होगा दोस्तों, कोई ज़्यादा आपको खर्च नहीं लेगा, नहीं ज़्यादा कम भी नहीं लेगा दोस्तों। तो इससे आपको फ़ायदा है दोस्तों, इसको देख लेना है दोस्तों। तो यहाँ पर मैंने कट किया, इसको जलाया, ये जलता है दोस्तों सेम तरह का, इसमें किसी भी तरह का प्रॉब्लम नहीं आने लगता है दोस्तों। अगर ये कंडीशन है, आपका कैपेसिटर 100 परसेंट ओके होना चाहिए दोस्तों। ये चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। ऐसा ही आपको कनेक्शन करना है सेम टू सेम, जिस तरह से किया है उसी तरह से आपको सेफ्टी से सावधानी के साथ में करना है, तभी जाके आपका एलईडी बल्ब चार से पाँच साल चलने लगेगा दोस्तों। तो इसको मैं निकाल ले रहा हूँ, आप भी इसी तरह से कर लीजिएगा। उसके बाद में इसको आप कहीं पे भी रख सकते हैं, किसी भी डायरेक्शन में आप जहाँ पे चाहिए उस जगह पे अपना सेट कर सकते हैं दोस्तों। इसको छुपा सकते हैं या फिर बोर्ड में है तो बोर्ड में भी इसको छुपा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसी तरह से आपको वायरिंग करना है। तो यही एलईडी बल्ब दोस्तों आपका पाँच साल चल जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, आपको हंड्रेड परसेंट सुरक्षित होगा, सेफ्टी मिलेगा, हंड्रेड परसेंट ये आपको फ़ायदा मिलेगा दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा दोस्तों। तो हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा दोस्तों और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों और इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में भी ज़रूर शेयर कर लीजिएगा दोस्तों। और इस तरह का वीडियो डेली देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल के नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लीजिएगा दोस्तों, ताकि आपको जब भी अपलोड करेंगे आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहेगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, आपको मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हमारा वीडियो पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। टेक केयर दोस्तों।